मोरा, बॉजर और धर्कन जैसी हिट फिल्म में देने वाले अक्टर सुनील शेटी आए दिन किसी न किसी वज़ा से चर्चा में छाये रहते हैं कभी अपने लुक्स को लेकर तो कभी अपनी फिटनेस को लेकर सुनील शेटी फैंस का दिल जीते रहते हैं 62 साल की उम्र में भी सुनील शेटी गजब के फिट नजर आते हैं हालकि अब इस फिटनेस का उनको फाइदा भी मिलने लगा है वो फाइदा ये कि अब इस उम्र में भी अक्टर अपने अक्शन से लोगों के होश उड़ाने जा रहे हैं जी हाँ बिलकुल सही सुना आपने लंबे समय बाद सुनील शेटी एक बार फिर अक्शन हीरो बन कर बड़े परदे पर वापसी करने जा रहे हैं वो भी बड़े बड़े स्टन्स के साथ इस बात की जानकारी खुद आक्टर ने सोशल मीडिया पर दी है इतना ही नहीं सुनील ने अपनी आगामी फिल्म का एलान करते हुए इस फिल्म से अपना पहला लुक भी शेयर किया है जिसमें वो किलर दिख रहे हैं सुनील शेटी ने जो तस्वीर शेयर की है उसमें वह बर्फीली पहाड़ियों में वाइट विंटर सूट पहने नजर आ रहे है वहीं उनके आसपास बड़े बड़े पहार बर्फ से धकी हुए नजर आ रहे है वहीं अन्ना बर्फ में बैठे काला चश्मा लगाए पोस देते हुए दिख रहे है इस लुक में सुनील शेटी काफी डाशिंग दिख रहे है बारसट साल की उम्र में भी उनकी गजब की फिटनेस देख लोग हैरान हो रहे है वहीं सुनील शेटी ने अपनी इस तस्वीर को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है लाइन्स गेट इंडिया के साथ एक एकसाइटिंग अपकमिंग प्रोजेक्ट से मेरा पहला लोक अक्शन में वापस आने का बेसबरी से इंतजार कर रहा हूँ अब अन्ना का ये पोस सोशल मीडिया पर सुर्खियों में है इसके अलावा सुनील और भी कई बड़े प्रोजेक्स का हिस्सा है विहेरा फेरी फ्रेंचाइजी में अक्शे कुमार और परेश रावल के साथ फिर से नजर आने वाले हैं इसके अलावा वे वेलकम टू दे जंगल फिल्म में भी एहम भूमिका में नजर आने वाले हैं इस फिल्म में उनके अलावा रवीना टेंडन, लारा दत्ता, जैकलीन फिनान्डेस, दिशा पतानी, अक्शे कुमार, संजेद दत, अर्शद वारसी, परेश रावल और तुशार कपूर जैसे कलाकार मौजूद है यह फिल्म 20 दिसमबर 2024 को रिलीज होने वाली है